फ्रेंड्स, आप लोगों का भी मन करता है क्या शाम की गर्मा गर्म चाय के साथ कुछ गर्मा गर्म मिल जाए और वो भी टेस्टी? तो चलिए आज आप लोगों के लिए एक रेसिपी ऐसी लेकर आई हूँ जो कि मुंह में पानी आ जाएगा और आप एक बार ये वीडियो देख लिए ना तो आप हमेशा बनाएंगे ये। तो यहाँ पे मैंने कच्चा दो आलू लिया है, उसको सबसे पहले छील के पहले धोएंगे, उसका स्टार्च निकालना बहुत ज़रूरी होता है। छीलने के बाद हमें इसे कद्दूकस करना है। कद्दूकस करने के बाद फिर से हमें इसका दोबारा से अच्छे से तीन से चार पानी धोना है। धोने के बाद यहाँ आधा कप में बेसन डाल रही हूँ और आधा कप ही यहाँ सूजी डालेंगे। आप केवल ये नाश्ता सूजी से भी बना सकते हैं, बेसन को स्किप कर सकते हैं। उसके बाद वन फोर टेबल स्पून अजवाइन, क्योंकि ये बेसन का नाश्ता है तो अजवाइन बहुत ज़रूरी है। आधा टेबल स्पून जीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और गरम मसाला आधा टेबल स्पून, और कलर के लिए वन फोर टेबल स्पून में यहाँ हल्दी पाउडर और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर आधा टेबल स्पून के करीब, और हींग। हींग बहुत ज़रूरी होता है बेसन वाले नाश्ते में। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सफ़ेद तिल एक टेबल स्पून। इससे जब नाश्ता खाएंगे तो वो क्रिस्पी क्रिस्पी लगेगा। उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ आधा कप मैंने पानी अभी डाला है और आधा कप और डालेंगे, तो टोटल एक कप मैंने पानी का यूज किया है। यहाँ पे इतना ही गाढ़ा हमें रखना है। और इसके अंदर हम ये चिली डाल रहे हैं, रेड चिली इस तरह से काट के डाल रहे हैं। आप इसकी जगह हरी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं और या स्किप भी कर सकते हैं मिर्च को। उसके बाद मिक्स करने के बाद एक बर्तन लेंगे, उसके अंदर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, आधा टेबल स्पून के करीब, बहुत ज़्यादा तेल नहीं यूज करना है। उसके बाद सरसों डाल रही हूँ, इसकी जगह आप राई ले सकते हैं आधा टेबल स्पून। और यहाँ मेरे पास लहसुन के पत्ते पड़े थे तो उसको मैंने यहाँ डाला। इससे क्या होगा कि जो आपका नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। उसके बाद इसको डाल देंगे। डालने के बाद गैस का फ्लेम लो रखेंगे और कंटिन्यू चलाएंगे जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। देखिए ये गाढ़ा होने लग गया है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, एकदम आटे के फॉर्म में आ जाएगा। इस तरह से आटा जैसे हम गूंथते वैसे हो गया था, तो मैंने गैस को बंद करके और एक मेरे पास केक टिन था उसके अंदर इस तरह से तेल लगा के फैला लेंगे और पानी हाथों में लगा के इस तरह से फैलाने से बहुत ही आसानी से फैल जाता है। इस काम को आप थाली में भी कर सकते हैं, प्लेट में भी कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ी देर दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो इस तरह से आप पीसेस कर लीजिए। इस तरह से आप पीसेस करके आप एक कंटेनर में भर के आप दो दिन तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। जब खाने का मन करे या गेस्ट आने वाले हो तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फटाक से निकालिए और चाय के साथ इसे बना डालिए। तो इस तरह से निकाल के मैंने कर लिया है। उसके बाद क्या करेंगे, एक बर्तन लेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं या आप बहुत ज़्यादा तेल नहीं खाते हैं तो आप तवे पे भी इसे सेक सकते हैं। तो इस तरह से मैंने तेल अच्छे से गर्म करके और एक एक करके डाला था और फिर अलट पलट करती रही। ये हमारा क्रिस्पी सा आलू सूजी का नाश्ता बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।